नमस्कार आप देख रहे हैं डीवियन टीवी और मैं हूँ आपके साथ देमराजाओं इस समय हमारे बीच अली नेगर विधान सवा के जुझारू और भारतिय जनता पार्टी के काफी करीबी नेता C.A. सुरेश जा मौझूद है C.A. सुरेश जा किसी भी परीचे के मौताज नहीं है मुंबे में इनका अच्छा खासा बिजनेस है उसके बावजूद आजकल अली नगर विधान सवा में लगातार कैमपन करते हुए नज़र आ रहे है देश के परदान मंत्री नरेंद्र मोदी के किये गए कामों को जनजन तक पहुचाने का लगातार वो काम कर रहे है हमारे भी C.A. सुरेश जा मौझूद है सर आपका स्वागत है टीवेन टीवी में आखिर क्या था क्योंकि आप मौंबे में थे और मौंबे के गलियारा में रहने के बाद काफी अच्छा आपका बिजनेस भी है पुरी तरह से आप सेटल भी है बावजूद आप अली नगर विधान सवा पहुच गया है और क्या ऐसा आपको लगा कि मौंबे में इतना अच्छा खासा बिजनेस छोड़के आप आज अली नगर और विहार में लगातार मोदी जी के केमपन को मोदी जी के विचारों से प्रभावित हो करके आप यहां लगातार जंजर तक उनके आवाज को पहुचा रहे हैं नमस्कार बिए नियूज के सभी दर्शकों को आपसकर एमडाजा जी और आपके टेम को यह अभी जो चर्चा है क्योंकि लगाता है मैं आरजेटी के तरब से या महागडवंदन के तरब से अब तक कोई चेहरा नहीं आया है और उस पे अभी कोई वीचार में नहीं हुआ है लेकिन जहां तक NDA का सभाल है तो NDA के तरब से कई चेहरा हमारे बीच आ चुके हैं स्टूडियो में आया हैं उनका इंटर्वी हुआ है तो आखिर NDA अलिनेगर बिधान सभा में अगर वो आना चाहती है क्योंके RGD का गड़ माना जाता है और क्यों न माना जाए क्योंके लगातार से यहां RGD के नेता ही इस पे विराजमान है तो NDA को किस तरह से मेहनत करना पड़ेगा यहां सबसे पहले मेरा सवाल है कि भारतिय जनता पार्टी में आखिर जो लोग आ रहे हैं वो अपनी राजलिती करने के लिए आ रहे हैं तो ऐसे में भारतिय जनता पार्टी में अब तक जितना नाम आया है उसमें सबसे ज़्यादा मुझे जहां तक लगता है उसमें सबसे ज़्यादा अभी तक परभावित चेहरा वो C.S. सूरस जग है तो ऐसे में अगर भारतिय जनता पार्टी अगर संभावित चेहरा आपको बना देती है यहां से तो कैसे आप अली नगर हिदान सबाग का डेवलब कर पाएंगी राजा जी कल मैं दर्भंगा से जा रहा था लगमा मैं कैसे कैसे गया हूँ पहले मैं कुर्थू कुर्थू में रोड टूटा हुआ फिर उदर से घूम के मैं वेनिपूर वेनिपूर से फिर घूम के पकड़ी पकड़ी से पिर अली नगर और अली नगर का रास्तार भी दे यहां पर कोई सरक्षी जाल नहीं बन रही है लेकिन फंड तो इडूज हो रहा है कहा जा रहा है वो फंड अच्छा आपको क्या लग रहा है अगर विधान सभा में अभी किन किन चीजों की कमी दिया हूँ मैं अपिर से बोल रहा हूँ इंफ्रास्टर्चर बहुत नमजोर है और जो कमला बनान की तर्डबत है उसको एनेक्स में गड़ट करवाना यहां के जो भी अमेले आएगे उनका अथम काज होना चाहिए और दर्भूंगा और सहरसा के बीच में अलीनगर को एक बिजने सहब जाहिए जहां से सभी प्रड़क्ट की पुलिंग हो और यहां की जनता को वहां पर अपना मेटरियर रखने का गवसा करवाना चाहिए इतनी सारी जोजनाएं है कोई जी जोजना धरातर पर नहीं दिख रही है सभी जोजनाओं को लागू करवाना चाहिए अभी देखिए म मखाना के लिए सेंटर गवर्मेंट ने में फिट लिया कहीं पर कुछ नहीं है होना चाहिए वहां से सभी इंटरनेशनल सप्लाई होगा यह जगा ऐसा है जहां पर चाहेंगे तो बहुत अच्छी डेवलाप्मेंट हो सकती है इकोनोमिकली बहुत स्क्रॉब पोजिशन अले नगर मिलान सभाथ बन सकता है मैं पारी मार्केट को देख रहा हूं बहुत पुरानी मार्केट है आज इक लिए उसको सही ड़न से सिस्टमेटिक नहीं किया तरच करता है क्यों नहीं कर पाए वो करता है जो भी रोड इन्हो अब पूल करते बोला था एक जिना कि नोमट का इडिकेट कर वाया था कि क्या बुंद रहा है आप देखें वो जा की खुच आक देखें और रोग रही हो अब बहुता है कहीं पे जदी आपको आठ इंच का धलाई करना है आप तीन इंच का धलाई करोगे तो आप आप कुछ नहीं तक करता हैम यह से दिखाती है कि जिढा करने की मान सिथ्ता है भिकाश Van अलिनेकर विधान सवा में सबसे बड़ा एक और मुद्दा हे है क्या निन अबर घंश्याम कूम पर्खण और उसी का हिस्था है बहुर किसी परिचे का मुहताज नहीं है लेकिन आज की जो इस्थिती है वहां की वो मानू लगता है कि आजादी से पहले वाली है उसके लिए क्या निदान है सरकार के पास या फिर अस्थानिये जो यहां के एमेले आएंगे उनके लिए या फिर आप अगर भारतिय जन्ता पार्टी के तरफ से संभावित चेहरा होंगे तो क्या निदान होगा आपकी तरफ से बार में पिछले साथ बार में नहीं मिल रहा था मैं बार फुद से नौखे बैट्के समाग लेके गया था तो वहां के लोगों को जहां तक हो जघाता को शिष्ट यांखा में आपना प्रयास दूसरा बार की वो समस्या वो समस्या सरकार को सरकार में बताया दी है लेकिए वो समस्या का समाधम उने भी पा रहा था जैसे ही तक्डबंध दैनेट्स में convert होगा, तो बॉर्ट को सबसे पुनरवास के लिए जगह दिना चाहिए, और बॉर्ट के लोगों को, जथी उनकु स्वन्टिमेंटल अटाइश्मेंट है, भाउत्ता बस बहुत से नहीं आ पा रहेंगे, तो वो सेकेंड मों की तरह उसको करेंगे, फर्स्ट वों वो बात, तक्डबंध के बाहर बात, जो रिहांदर्शन रिक्ड़वास का लिए जगह दिया रहेगा, वहां पे वह आपना करवन आएगे, और वहां पे बाहर के समय में और नहीं रहेंगे, इसका यही एक समाहां के लाहा है, लेकिं आज जो आप बोल रहे हैं, वहां के बहुत सब उच्छनत होती है, लोग आके बाहर बात, तक्डबंध में रहते हैं, बाहर की समय दिनकी दिनकी पक्का मकान है, वह पक्का मकान के लिए पढ़ जाके, शरकार के वियांगवार, यह तेंट, अधरवार यह आपना टेंट पहने से दिवस जो पुलरवास के लिए जगर दिया जाएगा, जो बाहर के सदय में वो यूज करेंगे, और चुकी सेंटिमेंटल हैं, तो वहां जुटे रहे हैं, यह वहां की समाधान मुझे दिख रहा है, आप जिस तरह से अस्थानी परतिनिधी को खेर रहे हैं, मुझे लगता ठीक न है, मैं यह नहीं बोला हो कि दीडो हो गया, पहले तो भैस के छाप थे, अभी कम से कम, फोरा सा चपल पहल के ऐसे बुद के दुरू निकल जा रहा है, वीस परसेंट प्रिकास हुआ था, हुआ है 100% के जगह, मैं वो बात कर रहा हूं आपको, 100% होना चाहिए था, 20% हुआ ह है, आब थूर मना है, रोड नहीं मना है, वो रोड माःत पहिसा निकाल के मिश्टू जो गया है, वह चीज़्े है यहाँ पर, विकास हुआ है, अब enterprise वाली, महारक तो है नहीं यह था, सहिटादिस वाली महारक है नहीं, तो इसके गंपरी महारक तो हैं नहीं, रूज तो ह ज़िए योजनावर्ती है तो आसी क्रोर का कमसे कम विकास दिखना चाहिए नेरा वो विकास से कहने का मतलब है जो सरकारी योजनाये सेंटर और स्टेट की है वो आपकी धरातल पर दिखनी चाहिए आज बोट लगी रहती है उच्छ नहीं रहता है हुआ पर कि मैं एक पिक्चर देखा था वेड़न अपपा यापी देखिए घर लेजनता से भी बोलूगा वेड़न आपा देखिएगा उसमें वहीं को रहती है आपने वेल्डन अभबा का परचार भी करोंगे। मेरो साथ के ति कुमा बोर रहा हूँ और वो कुमा है ही नहीं। मैं उसकी बात तक रहा हूँ। फंड निकल गई, शेर्टर गवर्मेंट का फंड निकल गया। अस्थानिये नेता लोग विकास नहीं रपाए। क्यों? यह मेरा कुश्चन आपसे है। आप जब गईएगा अपर इनली सबसे पूछिएगा खास करके हमारे चिजिक्षी साहब से पूछिएगा मैं यहां पर पोड करता हूँ कि वो तुमा सब कहां है मैं आप मुझे बार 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 होते हैं बार बीजेपी की सरकाल है मैं अली नगर की बाते कर रहा हूँ आपसे कि सिदिक्षी साहब जो इतने सौचाले बने आप नमबर निका दियेगा चाना सबसे ब्लॉक सबसे कितनी सौचाले बनी है और जाके आपको इपनेटिकसर किजिएगा कितना सौचाले आपको दिखता है मोदी जी की जो इच्छा रहे उसको कम से कम लागू करवाओ एक्दम देवलप हो जाएगा इंडिया बस इतना ही मेरा कहना है यहां की जन पृत्निदी से ज़्यां जरूरी नहीं कि मैंनियों का लेकिंस जो भी आएगा उसके आपके अपनी बातेव बिगास हमें चलिए बहुत बहुत धनएवाद तो यह थे हमारे बीच सी ए सुरेशचाद जो अली नगर बीधान सब्सक्रासस भारतिये जंता पार्टी से संभावित चेहरा ऊब्त. चेड़ा है और उस चेहरे में सबसे नमबर एक पे है सीए सुरेज जाब ये थे हमारे बीच अभी इस टूडियो में नमस्कार दन्यबाद राजा जी आप और आपकी पूरें पेपी जाने मुझे को